हालो फ्रेंग्स वेलकम बैक टो माई चैनल अने श्रया आज हम बनाएंगे आलू बेंगन की मसालेदार सब्जी यह खाने में बहुत टेस्टी बनती है और इसे बनाना बहुत असान है तो चलिए आलू बेंगन की मसालेदार सब्जी बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के ल जब बैंगन चॉप हो जाएगा तो एक आलू लेंगे आलू को भी छील के दो के इसे भी हम चॉप कर देंगे अब पैन में हमने तू टेबल स्पून ऑईल गरम किया है ऑईल अपने अकॉर्डिंग अब कम जादा कर सकते हैं इसमें डालेंगे पिंच आफ हींग और एक चम्म हल्दी पाउदर नमक डालेंगे अपने टेस्ट के पॉर्डिंग हल्दी और नमक को सबजी में अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करके इसको ढख करके मीडियम लो फ्लेम पर पकने देंगे और बीच बीच में इसको हम हिलाते रहेंगे तो बीच बीच में सबजी को चेक करत जब आलू और बैंगन थोड़ा सब पक जाएगा यानि आधा कच्छा रहेगा तब इसमें हम दालेंगे हरीमेज तो हमने 3-4 हरीमेज को कट कर लिया है इसलिए हम सब्जी में मिक्स करेंगे और सब्जी को डब करके फिर पकाएगे जब आलू बैंगल अच्छे से पक जाएगा इसको चैक करके देखने अलू को फोड करके देखेंगे अगर आलू अच्छे से फूर रहा है जानि शाच साबजी पक दया है तो इसको हम बैश में से थोड़ी सी जगा बनाएगे । सब्जी में और अब इसमें 2 टमाटर बारी काट करके जालेंगे तो एक माट थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तो इस पाटियुला से इस तरह से दबाते हुए टमाटर को मैश कर लेंगे अब इसमें हम डालेंगे मसाला तो हमने जाला 1 देव्चमप्त धन्या पाउडर एक चमर्ट सॉफ डाल रहे हैं, आप चाहें तो पाउडर भी डाल सकते हैं सॉफ का, एक चमर्ट तेगी मर्च और एक चमर्ट कश्मीरी मर्च, सभी मसालों को टमाटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जब टमाटर मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, तो इसे हम पूरी सबजी में मिक्स करेंगे अब सबजी में सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं सबजी को हम कवर करके दो मिनिट तर और पताएंगे दो मिनिट बाद कवर हटा देंगे और सबजी अच्छे से सब मसालों के साथ में मिक्स हो गई है गैस बन कर देंगे और उपर से थोड़ा सा धन्या कट करके डालेंगे सब्जी बनकर के तयार है इसे एक सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं इसे आप गर्मा गरम सब्जी को सर्व करें किसी भी तरह के पराथे या रोटी के साथ में खाने में बहुत टेस्टी लगती है तो इसे आप बनाएं और अपनी एक्सपिरिंस मेरे चानल को जरूर शेयर करें वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने फ्रिंस और फैमिली में शेयर करें थैंक्स पूर वाचिंग